बिस्मिल्याइब लगाते हैं और बटन प्रेस करते हैं और ऑफ हो जाता है और अम्पेर की कंजर्प्शन भी थोड़ी से करता है जिससे यह मालूम होता है कि इसमें शॉर्टेज ना हो इससे मुझे ऐसे लग रहा है लेकिन में भी पोसिबिल्टी है कि लीकेज बगारा हो ल उसक्ता है टो लग ऐसे रहा है आपको जले मैं अब कि बगार प्लग करें आपको पता है कि मदर बोडर्ज आठीकल अन होता है अब मैंने पावर नहीं हुआ अब्सक्त्त फिर कि इस दफ़ा यह आटोमेटेकली नहीं हुआ मैं दुबारा से करूंगा पावर मैंने प्लग कर दी है और नहीं हुआ एक मरतबा यह उसके बाद में तो अब बटन प्रेस करता हूं और आप देखिए कि अम्पेर जैंब कहां तक जाते हैं कि अब उस लेवल पर नहींगे तो मैं दुबारा से पावर लगाता हूं यह और फिर मैं देखता हूं कि कुछ भी पावर ने लिए जाए डिसी जैक जो अभी लगाया हुआ अभी यह उन भी नहीं हो रहा है कि अब देजे ज्ट में लगा वह लेकिन अभी यह नहीं चले मैं एक मतर वह का अवेंस सेक्शन चेक करता हूं कहीं उसमें कोई गड़बड़ी तो नहीं है कि अब इसमें जो प्रॉब्लम यह कि यह कभी कबार लगाने से यह नहीं होता डिसी जाए को जब हम लगाएं और सम टाइम यहां वह भी जाता है चले मैं एक मतलब फिर से ट्राइब करता हूं और आप यहां पर लाइट की तरफ देखिए गा यहां होता है कि नहीं ऑन हुआ और फोरन से उफ हो गया बटन प्रेस करता हूं अब यह तकरीबन टू हंड्रड मिली अंपेर तक गया है फिर से ओन करता हूं थ्री हंडडर अब दिसी पावर सप्लाई की तरफ देखिए गा इससे मुझे ऐसे मालूम होता है कि इसमें कहीं कोई शौटेज नहीं है तो चले मैं इसका जो है ना वीन का सेक्शन कर लेता हूं और बिता चुका हूं कि आपने वीन के जो मॉस्फिट हैं उन्हें कैसे अडंटिफाई करना है और कैसी आप उनको पहचानेंगे ठीक है कि मॉस्फिट ठीक है या नहीं तो चलिए मैं मेल्टी मीटर भी यहीं पर रख देता हूं इससे आपको दिखे गाने में तो मैं भी इन के मॉस्फिट करता हूं वह ठीक है या नहीं तो यह दो इसकी हैं कॉइल है कि यह पाजिटिव के वाइल है और यहां पर आउटपुट में भी और यह इसका फर्स्ट मॉस्फिट है और इसका आउटपुट और गेट के जो वोल्टेज हैं वह नहीं बन रहे तो इसका मतलब है ठीक है में भी यह पी चैनल मॉस्फिट हो इससे नेगटिव चाहिए तो आगे मैं देखता हूं नाइंटेन वोल्ट है और आउटपुट में नाइंटेन वोल्ट है और यहां पर गेट के वोल्ट पर दोनों पर नहीं बने लिए किसी एक पर तो बनने ही चाहिए थे यह वोल्टेज ऐसे कैसे हो कि यह दोनों ही चैनल है इसलिए यह फावर्ड में बेज सकते हैं इन्हें नेगटिव चाहिए थे तो नहीं मिल गए हैं नाइन वोल्ट मिल गया है शायद पहले प्रोब ठीक से लगा नहीं था और एक पर लाजमी मिनने चाहिए थे अब इस पर देख लेते हैं इस पर कु कि जो कॉइल है उसके पूस्पर वोल्टेच कर लेते हैं यहां पर यह मेरे ख्याल से फाइव वोल्ट और तो प्रोट क्योंगी से एक आगे भी कॉइल है उसके विजए कर लेते हैं कि 1.5 वोल्ट मतलब एस त्री तक जो है वो वोल्टेज इसके जनरेट हो रहे हैं मदर बोड के तो चले मैं बाकी कॉइल भी चेक करता हूं उनकी क्या कंडिशन है और जब मैं वोल्टेज चेक करता हूं तो मैं इसका ब कि आपको नजर आ जाई है यहां से बटन को प्रेस करना मुश्किल हो रहा है कि बटन है दूसरी तरफ चले मैं इसे देख रहेता हूं कि यहां पर सेवन सिक्स दिखा रहा है आपको पहले से शायद यह बैट्रीज गया रहा कि कॉइल ना हूट कि नाइंटीन वॉल्ट है इसके यहां पर कुछ वोल्टेज आये थे यह मैंने खाल साथ ग्राफिक्स की नहीं यह चले मैं दुबारा से देखता हूं से कुछ वोल्टेज बनते हैं ठीक है और फिर ड्रॉप हो जाते हैं देखें यहां पर भी ऐसी कुछ हुआ है मैं जरा एक मतवा डीसी को उतार कर दुबारा लगाता हूं और पावर को पावर बटन बनते हूं अब देखें जिरो पाण नाइन वोल्ट तक रहते और यहां पर पोड़ के, देखते हैं कॉर के बंते हैं को गली बनते हैं देखें और तो यह एक चोंगे ठीक से डिया सो में कितनी आएं और नहीं नहीं और फिर एक मरतबाँ चैक करता हूं पड़ाइब करने लगा हूं देखें वोल्टिज आती है लेकिन वह फोरन से ओफ हो जाती है और मैंसर रफ आजाता हूं कि देखें वन परंट संथिंग वोर्ड यहां पर भी बने है यहां ब्रोस बने हैं सोडिया आपको माइक्रोसकोप नदार नहीं आया तो मैं दूबारा से दिखा देता हूं कि मैंने कौन सी कौईला भी चेक हिह है फिर से और यह वाली मैंने भी चेक किया है मैं थोड़ा सा पास कर देता हूं और इसका फोकस कर देंगा सब्सक्राइब कीजिए गस्मान साथ अब चलें ठीक है मैं बटन प्रेस करता हूं देखें वन वोल्ड बने और यहां पर भी यहां भी 0.75 तक बने यहां भी वन बोल्ड बने तो और देखें दिसीजर आफ कीजिएगा चलें यहां कीजिए अधिक देखें जिरो पॉइंट सम्टिंग वोल्ड बनते हैं लेकिन फिर से ड्राप हो जाते हैं मतलब जब हम इसका बटन प्रेस करते हैं मदर वोड का तो कुछ ना कुछ वोल्टेज जरूर बनते हैं अब प्रॉब्लम यह आ जाते हैं कि आखर इसमें क्या क्या चीज़ खराब है वह जिसकी वजह से यह प्रॉब्लम आ रही है क्या चीज़ शौट आदेखें वन पंट फाइव वोल्ट भी बन रहे हैं इसमें यहां पर बन रहे हैं इन में कुछ एक सिस्टम एजन्ट वोल्टेज की हैं मुझे वॉटन jedem कौछल में आमेँ हैं टॉन फॉरण आवर हो रहे हैं यहां फ की साफ The से यहां फॉर्ट बन रही हैं यहां हैं फांट फाइव वोल्ट के ङांजरी किसे बना रही है साऽिव परहल matrix हरे अभी आपने देखा मैंने आपको काफी ज्यादा से मदर बोर्ड को पूरे करवाया है यहां पे ग्राफिक्स की जो सप्लाइंगा थी जब मैंने रहा है और सी प्यू लगाया हुआ तब कभी कभी जनरेट होती नहीं कुछ ना कुछ वैरी दिखाता था आया वो ग्लिच है ब इसका मतलब है कि जो एस तरी तक की स्टेज है वो इसकी डेफिनेटली फाइन है अगर कुछ प्रॉब्लम है कुछ लीकेज है यह उस शॉर्ट सार्किट है वाटवर कुछ भी है तो इस अगली स्टेज में जिरो में हो सकता है जहां इसका डिस्प्लेश बनने लगे क्योंक सकती है आप मुझे यह कमर्च में बताइएगा तो खैर मैं इसका ने इसे रिपेर करते हैं और देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या निकल दिया है तो यह जो वीडियो से मैं आपको प्रवाइड नहीं करूंगा क्योंकि यह फुल वीडियो स्टूडेंट्स के लिए जो करने लेंक पर फेरिंग तो चले मैं इसका पको मजब शुर्ण करें तो अब हो गया तो अभी मैं इसे करता हूं और मैं सबस्क्राइड करता हूं आप डेसी पावर सबाइब सब्सक्राइब और एक मरतबा ऑफ हो गया क्योंकि इसमें जो बैटरी यह वो नहीं लगी हुए अब अब देखें यहां पर और कीबूर्ड पर दिखेंगे डिस्प्ले आजा जैसे कि आगया अब देखें इसका डिस्प्ले जो है वह आगया देखें किस तरह हमने इसका समूदली जो प्रॉब्लम कर ली है इसे फिक्स कर दिया इसमें कुछ भी हमारा इतनी ज़्यादा जहनी मैंटली खपत नहीं हुई देकिन यह जो प्रॉब्लम थी यह काफी देखने में काफी कम्पलिकेटिड लगती है कि आपका जो लैप्टॉप है वह सीप्यू के बगहर और वोल्टेज भी सारे बना रहा है ठीक है तो इसके बावजुद यह प्रॉपर से ऑन स्टेबल क्यों नहीं हो रहा है ऑनों के ऑफ क्यों हो जाता है बार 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 सम्टाम यह पावर भी लेता और भी नहीं होता तो देखने में काफी लगती है और है भी इस बात में कोई डर्व नहीं लेकिन अगर आप इसे स्टडी करते हैं प्रॉपर्ली एक सीक्वेंस को फालू करके इसको रिपेर करते हैं तो फिर आपके लिए मुश्किल नहीं है यह बहुत आसान हो है कि हाँ इसे फलांच जगाव फांस का प्रव्लम है तो आप इदर उदर गोड़े नहीं दुराते सिधा उस प्रॉब्लम पर चला जाते हैं तो उस प्रॉब्लम को सिक्वेंस को फालो करने के लिए आपको इसको सीखना पड़ेगा जब तक आप सीखेंगे नहीं आप और मैंने तो इससे बिल्कुल भी कहीं भी को कारबन डेमेज की प्राब्लम भी नहीं देखी इसमें तो चले एक छोटी से वीडियो थी उम्हेद करता हूं कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलागा मुझे जाज़ती चीजिए असलाम अलेक्म आफिश